Student, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे, जहां आपको west bengal board से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेगी। तो अगर आप west bengal board के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में जो थ्योरम हम लोग प्रूव करने वाले हैं वो है थ्योरम नंबर 32। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने थ्योरम नंबर 31 ऑलरेडी प्रूव कर लिया है। तो सबसे पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि थ्योरम नंबर 32 में हम लोगों को क्या प्रूव करना है। तो देखिए, थ्योरम नंबर 32 में हम लोगों को ये बोला गया है कि अगर हम लोग एक परपेंडिकुलर किसी कॉर्ड पे ड्रॉ कर रहे हैं, ये हमारा एक मान लीजिए सर्कल है और ये हमारा क्या है, सेंटर है और ये एक कॉर्ड है। कॉर्ड किसको कहते हैं हमने ऑलरेडी पहले वीडियो में पढ़ लिया है, उम्मीद है आपको याद होगा। ओके, तो ये हमारा मान लीजिए अगर ए बी कॉर्ड है तो इस थ्योरम में हम लोगों को ये प्रूव करना है कि अगर कोई परपेंडिकुलर अगर इसके ऊपर हम लोग ड्रॉ करते हैं सेंटर से, मतलब सेंटर हमारा ओ है और सेंटर से एक परपेंडिकुलर हम लोग अगर इसके ऊपर ड्रॉ करते हैं तो ये जो ए बी कॉर्ड है वो दो इक्वल हिस्से में बट जाता है। अगर इसको इंग्लिश में हम लोग बोले या फिर हम लोगों के बुक में जो स्टेटमेंट दिया हुआ है उसको पढ़ें तो वो ये है कि the perpendicular drawn to any chord from the centre of a circle bisect the chord. मतलब कि अगर कोई परपेंडिकुलर लाइन हम लोग ड्रॉ करते हैं सेंटर से अगर कॉर्ड के ऊपर, तो कॉर्ड जो है हमारा दो इक्वल हिस्से में बढ़ जाता है। ये हम लोगों को इस वाले थ्योरम में प्रूव करना है। क्लियर है? और इस थ्योरम को हम लोग इस तरह से प्रूव करने की कोशिश करेंगे जिससे आपको ये थ्योरम अच्छी तरीके से समझ में आ सके और आपको ये थ्योरम याद करने की जरूरत ना पड़े। तो किस तरह से थ्योरम को प्रूव करते हैं वो हम लोगों ने ऑलरेडी जान लिया है कि सबसे पहले हम लोग गिवन लिखते हैं, उसके बाद टू प्रूव लिखते हैं, फिर कंस्ट्रक्शन लिखते हैं और फिर प्रूव लिखते हैं। तो इस वाले पोर्शन में जो हम लोगों का गिवन रहेगा वो क्या रहेगा, इस वाले में हम लोग जो गिवन लिखेंगे वो क्या लिखेंगे कि let A B be a chord. सबसे पहले हम लोग एक सर्कल को यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं, इस जगह पे सर्कल को हम लोग ड्रॉ कर लिए और हम लोगों के क्वेश्चन में ऑलरेडी बोला गया है कि परपेंडिकुलर जो है वो कोई कॉर्ड पे ड्रॉ किया जा रहा है। मतलब हम लोगों के क्वेश्चन में ऑलरेडी बता दिया गया कि एक परपेंडिकुलर है और वो कॉर्ड पे ड्रॉ कर रहा है, एक परपेंडिकुलर है और वो कॉर्ड पे ड्रॉ कर रहा है। ये हम लोगों के क्वेश्चन में ऑलरेडी दिया हुआ है। तो आप गिवन में सिंपली लिखिएगा कि let A B be chord, ठीक है, A B be chord of a circle with centre O, और जो हमारा परपेंडिकुलर है वो क्या है, OP, and OP be the perpendicular on the chord A B. Clear है? ये आप लोगों को गिवन में लिख लेना है और ये गिवन आपके बुक में भी लिखा हुआ होगा, उसको एक बार पढ़िएगा, आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि गिवन जो है वो किस तरह से हम लोगों को लिखना है। हम लोगों का मेन मकसद क्या है, इस को ऐसे, इस थ्योरम को ऐसा प्रूव करना ताकि हम लोगों को थ्योरम दोबारा याद करने का जरूरत नहीं पड़े। तो हम लोगों को इस थ्योरम में सबसे पहले तो हम लोगों ने गिवन को जो है वो अच्छी तरीके से अपने डायग्राम में जो है प्रेजेंट कर लिया है। नेक्स्ट हमारा काम है वो क्या है, आप सभी को मालूम है, नेक्स्ट हमारा काम है कंस्ट्रक्शन। ये तो गिवन वाला कंस्ट्रक्शन था, लेकिन हम लोग जो एक्स्ट्रा कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं वो अब करेंगे। और वो क्या करेंगे, वो सिंपली करेंगे, कंस्ट्रक्शन में हम लोग लिख देंगे ज्वाइन ज्वाइन ओ ए यानी ये ज्वाइन कर देंगे एंड ओ बी यानी ये ज्वाइन कर देंगे। तो यहाँ तक हम लोगों का दो काम क्लियर हो गया। वो कौन कौन सा काम है? गिवन का पोर्शन यहाँ पे हम लोगों का कंप्लीट हो गया एंड कंस्ट्रक्शन का पोर्शन हम लोगों का यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब हम लोगों का कौन सा पोर्शन आता है? वेरी गुड, अब हम लोगों का प्रूफ का पोर्शन आता है कि इसको अब प्रूफ कैसे किया जाए। तो देखिए, हमने आपको पहले वीडियो में क्या पढ़ाया था? ट्रायंगल के बारे में पढ़ाया था, सर्कल के बारे में पढ़ाया था। तो इससे पहले वाले थ्योरम में भी हम लोगों ने ट्रायंगल का सहारा लिया था थ्योरम को प्रूव करने के लिए, और इस वाले वीडियो में भी हम लोग ट्रायंगल का ही सहारा लेंगे थ्योरम को प्रूव करने के लिए। तो यहाँ पे हम लोगों को कितना ट्रायंगल दिख रहा है? यहाँ पे हम लोगों को दो ट्रायंगल दिख रहा है। तो आप क्या कीजिएगा, प्रूफ में आप लिखिएगा कि in triangle, in triangle O A P क्या है, ओ ए पी एंड एक और ट्रायंगल हमारा क्या है, जल्दी बोलिए, एक और ट्रायंगल हमारा है ओ बी पी। तो लिख देंगे हम लोग ओ बी पी। तो दो ट्रायंगल हो गया हमारा, एक हो गया ओ ए पी और एक हो गया ट्रायंगल ओ बी पी। अब भैया इसमें जो हम लोगों ने इन ट्रायंगल लिखा, इसके बाद हम लोगों को क्या करना पड़ेगा? तो देखिए इसके बाद सिंपली जो हमारा मकसद है वो ये है कि A P is equal to A B को प्रूव करना, A P is equal to P B ये प्रूफ करना। अगर ये प्रूफ कर दिए तो हम लोगों का पूरा का पूरा थ्योरम प्रूव हो गया, क्योंकि थ्योरम में यही पूछा गया है कि जो परपेंडिकुलर हम लोग ड्रॉ करेंगे इसके ऊपर वो ये दोनों लाइन को इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि जो एपी है वो पीबी के बराबर होगा, दो इक्वल हिस्सा हो रहा है ना यहाँ पे, ये हमारा पूरा लाइन है और ये एक हिस्सा, ये एक हिस्सा, तो ये दोनों हिस्सा जो है वो एक दूसरे के बराबर होना चाहिए। यही हम लोगों को थ्योरम में प्रूव करना है। तो हम लोगों को प्रूव इसको करना है। अब इसको प्रूव करने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को जो है इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना होगा कि ये दोनों ट्रायंगल जो है वो कॉन्ग्रुएंट है। क्लियर है? लास्ट वाले थ्योरम में भी हम लोगों को यही करना पड़ा था कि दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना पड़ा था। तो अब कैसे प्रूव करेंगे कॉन्ग्रुएंट? तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, ये देख लेते हैं कि कौन कौन सा जो लाइन है, कौन कौन सा जो यहाँ पे साइड है और एंगल है वो कॉमन है। यहाँ पे सबसे पहले तो OP is equal to common, OP जो है वो हमारा कॉमन है, दोनों केस में ओपी कॉमन है ना। देखिए ओपी जो है वो इस ट्रायंगल में भी ओपी है और ओपी जो है वो इस ट्रायंगल में भी ओपी है, मतलब इस ट्रायंगल में भी एक साइड ओपी जो है वो इस ट्रायंगल के एक साइड ओपी के बराबर है, मतलब ओपी जो है वो एक हमारा कॉमन साइड है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा ले लेते हैं कि angle OPA, angle OPA is equal to angle OPB। अब आप बोलिएगा सर कि एंगल OPA एंगल OPB कैसे हो गया? तो शुरू ही में हम लोगों को क्वेश्चन में ऑलरेडी दिया हुआ है कि द परपेंडिकुलर, वर्ड को ध्यान से सुनिए, the perpendicular drawn on any chord, yes, the perpendicular drawn on any chord. तो ये क्या है हमारा ऑलरेडी क्वेश्चन में बोला है कि ये परपेंडिकुलर है इस कॉर्ड के ऊपर। अब जब परपेंडिकुलर है इस कॉर्ड के ऊपर तो ये भी 90 डिग्री और ये भी 90 डिग्री, दैट मींस क्या हुआ कि एंगल OPB एंगल OPA के बराबर होगा। तो ये दो चीज बराबर हो गया। अब तीसरा चीज हम लोगों को बराबर करना है, और वो तीसरा चीज क्या है? वो तीसरा चीज है O A is equal to O B. उम्मीद है कि क्यों मैंने O A is equal to O B लिखा आप लोगों को समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया तो मैं बताऊं कि O A is equal to O B इसलिए हुआ क्योंकि दोनों क्या है हमारा, दोनों जो है वो सर्कल का रेडियाई है, ठीक है। तो रेडियस का प्लूरल फॉर्म रेडियाई होता है। ऐसे हम लोग ओ ए अगर रहता तो सिर्फ रेडियस लिखते हैं, लेकिन ओ बी भी है तो हम लोग रेडियाई लिखें। ओके, तो अब हम लोगों को यहाँ पे तीन चीज मिला है कि ओपी जो है वो इन दोनों का कॉमन साइड है, हाँ भाई कॉमन साइड है, और हमारा angle OPA is equal to angle OPB है, बिल्कुल है, ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री। और जो थर्ड हम लोगों को मिला है वो ये है कि OA is equal to OB, ये भी बिल्कुल OA is equal to OB होगा क्योंकि दोनों क्या है हमारा, दोनों रेडियस है। अब इन तीनों को तो मिल गया, अब इन तीनों के साथ हम लोगों को क्या करना है, अब इन तीनों के साथ हम लोगों को ट्रायंगल का कॉन्ग्रुएंसी का कोई भी एक यहाँ पे प्रॉपर्टी हम लोगों को लगाना होगा। जैसे कि देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, दो साइड है और एक हमारा क्या है, एक हमारा एंगल है। लेकिन भैया ये जो हमारा ट्रायंगल है वो एक राइट एंगल ट्रायंगल है, और राइट एंगल ट्रायंगल का कॉन्ग्रुएंसी किस चीज से प्रूव होता है, आर एच एस से प्रूव होता है, ठीक है। आर एच एस से हमारा प्रूव होता है, यानी राइट, राइट एंगल, तो राइट एंगल दोनों का कॉमन तो होगा ही होगा। नेक्स्ट है हमारा हाइपोटेनियस, तो हम लोगों ने O A is equal to O B already बता दिया, तो ये भी सही है। और हमारा थर्ड है साइड, तो साइड हम लोगों ने A P is equal to P B already बता दिया है। दैट मीन्स कि ये जो हमारा दोनों ट्रायंगल है, कौन कौन सा ट्रायंगल है बोलिए, triangle O A P congruent triangle O B P. और यहां पे आप देख लीजिए ये जो हमारा इज इक्वल टू के बाद ऊपर में जो ये साइन देते हैं इसका मतलब हो गया कॉन्ग्रुएंसी का ये साइन है, ठीक है। तो ये दोनों ट्रायंगल एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट है। कौन से प्रॉपर्टी से, ये लिखना ना भूलिएगा, एग्जाम में ये जरूर लिखिएगा। तो यहां पे लिख दीजिएगा बाई आर एच एस, ठीक है। तो बाई आर एच एस कॉन्ग्रुएंसी। तो अब इन दोनों को जब हम लोग कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दिए तो अब हम लोग क्या लिख सकते हैं, अब हम लोग लिख सकते हैं कि AP is equal to AP is equal to PB. अब आप बोलिएगा भैया कि AP is equal to PB आपने क्यों लिखा, तो मैंने इसलिए लिखा क्योंकि अगर एक दो, दो दो ट्रायंगल अगर एक दूसरे के दोनों ट्रायंगल अगर एक दूसरे के बराबर है, एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट है, तो उसका तीनों साइड क्या होगा, एक दूसरे के बराबर होगा। उसका जो तीनों साइड होगा वो करस्पॉन्डिंग साइड के बराबर होगा। तो एपी जो है वो पीबी के करस्पॉन्डिंग साइड है। और यहां से हम लोगों को यह प्रूव हो गया, क्या प्रूव हो गया बोलिए, हाँ, तो जो क्वेश्चन हम लोगों को दिया हुआ था वो प्रूव हो गया कि perpendicular drawn, perpendicular drawn to any chord from the centre of a circle bisect the chord. मतलब परपेंडिकुलर अगर हम लोग एक ट्रायंगल पे, परपेंडिकुलर अगर हम लोग एक कॉर्ड पे ड्रॉ करते हैं तो वो क्या करता है, कॉर्ड को दो इक्वल हिस्से में बांट देता है। तो हाँ भैया एकदम सही बात है, यहाँ पे दो इक्वल हिस्से में बांट रहा है AP is equal to PB. तो उम्मीद है मैंने ये थ्योरम आपको बहुत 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 अच्छी तरीके से समझा दिया होगा। अब दोबारा आपको ये थ्योरम याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और थ्योरम में जो भी छोटा मोटा स्टेटमेंट है वो तो आप खुद से ही लिख लीजिएगा, क्योंकि इतना तो आप लोगों ने क्लास टेन तक आते आते समझ ही लिया होगा कि किस तरह से किसी भी स्टेटमेंट को यूज करेंगे हम लोग, किसी भी स्टेटमेंट को लिखने के लिए किस तरह से यूज किया जाता है।
तो ये हो गया बेसिक किस तरह से हम लोग इस थ्योरम को प्रूव करेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपकी क्लासमेट्स की भी हेल्प कर सकता है तो ये वीडियो को तुरंत अपने क्लासमेट्स तक शेयर करें। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Thank you.